हेलो फ्रेंट्स विल्कुम बैक टो माई चैनल प्रतिभाद निटर फ्रेंट्स आज मैं आपके शिंगल कलेर का डिजाइन लेकर आए हूं इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंट्स इस डिजाइन को बनाने के लिए हमने 14 के से प्लस चार फंदे लेने होते हैं यह डिजाइन टोटल बाराश तलाईयों में बनकर कम्प्विट हो जाती है यह राइट साइट से सुरू होती है फ्रेंट्स यहां पर मैंने इस डिजाइन को बनाने के लिए 32 लिए हैं 14 की मल्टिपल से 28 म्लस चार फंदे एक्ष्टा त तिस तरह से धागा पीछे करेंगे अब दिखिए एक, दो, तीन, चार इन चार पंदों को हम आपस में ट्विस्ट करेंगे तो दिखिए स्टार्टिंग के दो स्टार्टिंग के दो फंदway छोड के लास्ट के दो फंदे में पीछे की तरफ दालेंगे ये चार उफंदे स्लाइस होतारेंगे आगे की तरफ से ये दो फंदे स्लाइपर चाहा लेंगे और इन दो फंदों को इस तरह से स्लाइपर वापस से चाहा लेंगे ये दिखिए इस तरह से अब इन चार फंदों को हम सिधा बना लेंगे एक दो तीन इन चार फंदों को सिधा बना लिया अब देखी अब यहाँ पर आठ फंदे सिधा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ फंदे सिधा बनाएं अब देखी फ्रेंड स्टार्टिंग का एक फंदा हमने यहां से लेकर यहां तक का पैर्टन रिपीट करना है देखीए दो फंदे उल्टे बनाएंगे चार फंदों को आपस में राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे और फिर दो चार छे आठ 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 फंदे सिधे बनाएंगे तो हमने तो हमने यहीं 14 फंदे रिपीट करते जाना है तो फिर से रिपीट करेंगे धागा आपने तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा पीछे अब देखिए चार फंदों को आपस में हम राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे देखिए हमने स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़के लास्ट के दो फंदों में पीछे की तरफ सलाई डालना है चार फंदों को सलाई से उतार देंगे आगे की तरफ से ये दो फंदे सलाई पर चलाएंगे और अब इन दो फंदों को सलाई पर चला लेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, आठ फंदे सिधे बनाएं, तो देखी फ्रेंट्स, यहाँ पर हमारी दो डिजाइन कंप्टीट हुई, लास्ट में आप पास तीन फंदे एक्षरा बचेंगे, तो देखी धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे ब होनेगा, तो देखी फ्रेंट्स, इस तरह से हमारी यह फ्रेंट्स रो कंप्टीट ही, फ्रेंट्स, अब हम बनाएंगे, सेकेंड रो, दूसरी सलाई, रॉंग साइट से, तो देखी पला फंदा स्लिप करेंगे, अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा, दो फंदे सिरह बनाएंगे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, बार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तो देखी फ्रेंट्स, आइस टिच छोड़के, हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक का पैटर्न रिपीट करते जाना है, दो फंदे सिरह बनाएंगे, दो, चार, छे, आठ, दज, बार, बार फंदे उल्टे बनाएंगे, तो फिर से रिपीट करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सिरह, एक, दो, धागा अपनी तरफ, बार फं दस ग्यार बार तो फ्रेंट्स यहां पर हमारी दो डिजाइन कंप्रीट हुई लास्ट में अक पास तीन फंदे एक्ष्टा बचेंगे तो देखिए धागा पिछे करेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे एक दो धागा अपनी तरफ करेंगे एस्टी चुल्टा बना लेंगे तो देखिए फ्रेंट्स हमारी सेकेंड रॉग कंप्रीट हुई तो फ्रेंट्स ध्यान दीजेगा अब हमारी रॉंग साइट की जितनी भी रॉग बनेगी वह सेम सेकेंड रॉग की तरह ही बनेगी हमने जिस तरह से सेकेंड रॉग बनाई है इसी तरह से हम रॉंग साइट धागा पीछे करेंगे अब देखिए एक दो फंदों में सामने की तरफ स्लाई डालेंगे इस्तर से और दो फंदों आगे की तरफ इंदोनों फंदों को सलाई पर लेंगे कि इन दोनों फंदों को भी फ्राई under this चाहा लेंगे अब इन चारो फंदों को सीधा ढूंद लेंगे को ए एक को दो तीन चार इस तरह से अब देखिए इसके पल्ले हमने केबल बनाने के बाद आठ फंदे सीधे बनाये थे अब हम यहाँ पर 6 फंदे सीधे बनाएंगे तो हर बार हमारा इस तरफ जो है फंदे घटते जाएंगे अब हम यहाँ पर 6 फंदे सिधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे चार फंदे सिधे बनाएं देखी फ्रेंट, स्टार्टिंग का एक फंदा एस्टिक छोड़के हमने यहां से लेकर यहां तक का पैटर्ल रिपीट करना है दो फंदे उल्टे बनाएंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे सामने की तरफ से जाली डालेंगे चार फंदों में केबल बनाएंगे और फिर दो, चार, छेट, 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 फंदे सिधे बनाएंगे फिर से रिपीट करेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे देखीए दो फंदे उल्टे एक दो धागा पीछे करेंगे अब देखिए दो फंदों में सामने की तरफ सलाई डालेंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे अब नेक्स चार फंदों में केबल बनाएंगे तो स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर लास्ट के दो फंदों में पीछे की तरफ से सलाई डालेंगे सलाई से फंदों को उतार कर आगे की तरफ से इन दो फंदों को सलाई पर लेंगे और ये दोनों फंदों को भी सलाई पर चाहा लेंगे अब इन चारों फंदों को सिधा गुन लेंगे एक, दो, तीन, चार देखी इस तरह से अब यहाँ पर हम छफंदे सिधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो देखी फ्रेंट्स, यहाँ पर हमारी दो डिजाइन कम्ट्रीट हुई लास्ट में आप पास तीन फंदे एक्स्ट्रा बचेंगे तो धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो धागा पीछे, एस्टिस का फंदा सिधा बना लेंगे तो देखे फ्रेंट्स, हमारी थर्ड रो, तीसरी सलाई कम्ट्रीट हुई अब हम बनाएंगे, फोर्थ रो, चोथी सलाई, रॉंग साइट से तो फोर्थ रो को हमने सेम सेकेंड रो की तरह ही बनाना है अब हम बनाएंगे फिफ्थ रो, पांच विसलाई, राइट साइट से पला फंदा स्लिप करेंगे अब यहां से हमारा रिपीट पटन स्टार्ट होगा, धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, यह दो फंदे सीधे बनाए, अब देखिए, हमने जो चार फंदों में केबल बनाया था, अब इन में से जो दो फंदे हैं, इन दो फंदों का एक फंदा कर देंगे सामने की तरफ से, इस तरह से अब slipper थागा इस तरह slipper पेटेंगे जली डालेंगे अब next चार फंदों में केवल बनाएंगे starting के दो फंदे छोड़के जो ये last के दो फंदे हैं इनमें पीछे की तरफ slipper डालेंगे चार फंदे slice उतार कर आगे की तरफ से इसे slipper चलाएंगे और इस तरह से इसको भी slipper चला लेंगे अब इन चार फंदों को हम सिधा बना लेंगे एक दो तीन चार देखिए फ्रेंट्स इसके पहले हमने केवल बनाने के बाद छब फंदे सिधे बनाये थे और अब हम यहाँ पर चार फंदे सिधे बनायेंगे देखिए एक दो तीन चार तो इस तरह से इस तरफ हमारे हर बार फंदे खटते जाएंगे देखिए फ्रेंट्स एस टी छोड़कि हमने यहां से लेकर यहां तक का पैटर्न रिपीट करते जाना है दो फंदे उल्टे बनायेंगे इस तरह से एक दो तो फंदे सिधे बनायेंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे सामने की तरफ से जाली डालेंगे इसके बाद चार फंदों में केबल बनायेंगे दो चार चार फंदे सिधे बनेंगे हमने यहीं रिपीट करते जाना है तो फिर से रिपीट करेंगे धागा अपने तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे दो फंदे सीधे एक दो अब दो फंदों में सामने की तरफ स्लाइड डालेंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे इस तरह से स्लाइड पर धाग स्लाइइ से उतार देंगे इस तरह इस्टार पर चढ़ाएंगे और इन दोनों को भी पर चढ़ा लेंगे अब इन चारों बनाएंगे कर दो तीन चार यह देखी इस तरह से केबल बनाई अब पंदे सिधे बनाएंगे एक दो तीन चार तो देखी फ्रेंट्स यहां पर हमारी दो डिजाइन कंप्लीट हुई लास्ट में आपको पास तीन फंदे एक्ष्टा बचेंगे तो धागा आपने तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा पीछे एस्टिस सिधा तो सुनते विए हम कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंट्स अब हम बनाएंगे सेवन फ्रोश आक्ष्मी सलाई राइट साइड से देखिए पला फंदा स्लिप करेंगे अब यहां से हमारा रिपीट पैटरन स्टार्ट होगा धागा अपने तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो फंदेंगे था धाम पीछे पहले इस्टार्टिंग में सट चारों आगरेंगे देखिए ले आ लाष्ट वाले दो फंदों में पीछै की तरफ से लाइ आलेंगे लाएसे उतार कर यह दोफंदे बनाेंगे आप बढू सिधा बना लेंगे एक को चJan एक दोछ यह देभाण चार ही अब देखिए अब यहाँ दो फंदे सिध्य बनाएंगे इसके पहले हमने 4 फंदे लास्ट में सिध्य बनाए थे केबल के बाल अब मारे 2 फंदे सिध्य बनेंगे देखिए एक दो इस तरह से तो देखे फ्रेंट्स एस्टिच छोड़के हमने यहां से लेकर यहां तक का pattern रिपीट करना है दो फंदे उल्टे बनाएंगे दो चार फंदे सिधे बनाएंगे दो फंदो का एक फंदा करेंगे सामने की तरफ से जाली डालेंगे चार फंदो को केबल बनाएंगे दो फंदे सिधे बनाएंगे फिर सरीपीट करेंगे धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदों में सामने एक तरफ स्लाइड डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे, स्लाइपर धागले पेटें गचाहों डोचाहा है गया ह dag दालने या पर पिछे की तरभख प्रपम असुआ लाई को और लाई है लालास्ट पुमेस की उतार साभ दो फंदटी हो सदा बना लेंगे की बिल्क समस्कें जा प्रफ स्साम दोऱ को इस सम्सायल लाई है देखी फ्रेंट्स इस तरह से अब दो फंदे सिधे बनाएंगे एक दो फ्रेंट्स यहाँ पर हमारी दो डिजाइन कम्प्रीट हुई लास्ट में आग पास तीन फंदे एक्स्ट्रा बचेंगे तो धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा पीछे एस् अब देखी स्टार्टिंग में च्छ फंदे हम सिधे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच श्र पंदे सिधे बनाएंगे एक दो फंदों का एक पंदा करेंगे इस तरह से स्टार्टिंग के दो फंदे हैं इनको यहां पर ले जाएंगे तो देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़के लास्ट के दो फंदों में पीछे की तरफ स्लाई डालेंगे slice उतार के फंदो को आगे की तरप से यह दो फंदे slice पर लेंगे और पीछे की तरप से इन दुनों को Sliper चाहा लेंगे अब इन चार फंदों को सिधा बनाएंगे एक दो तीन चार अब देखे friends aún च्पें छोड़के यहां से लिकर यहां तक का पैटन रिपीट करना है देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे दो चार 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 फंदे सीधे बनाएंगे दो फंदो का एक पंदा करेंगे सामने की तरफ से जाली डालेंगे चार फंदो में केवल बनाएंगे तो यहीं हमने रिपीट करते जाना है देखिए इसे धागा पनी तरफ करेंगे, दौ फंदे उल्टें, एक दौ दागा पीछे, छभः सीधे, एक दो, तीन, चार, पाँच, शे, छह पंदे सीधे बनाएंगे, अब दो फंदो में दिखिए, इस तरह से सामने के तरफ सलाइड ढालेंगे, दो फंदो का एक फंदा करेंगे, स्लाइप अगले पिटेंगे जाली डालेंगे चार फंदों में केबल बनाएंगे तो स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर लास्ट के दो फंदों में पीछे के तरफ स्लाइप डालेंगे चार फंदों को स्लाइप स उतार देंगे ये दो फंदे आगे की त्रेप स्लाइपर लेंगे इन दोनों फंदों को भी स्लाइपर चाहा लेंगे अब इन चारों को सिधा बुल लेंगे एक, दो, तीन, चार ये रिखे इस तरह से तो देखे फ्रेंट्स यहाँ पर हमारी दो डिजाइन कंप्रीट हुई लास्ट में तीन फंदे आप पास एक्स्ट्रा बचेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे, एक, दो धागा पीछे एक पंदा सिधा इस टिजगा तो फ्रेंट्स हमारी नाइन थ्रों कंप्रीट हुई तेन्थ रों को सिकेंड रों की तरह कंप्रीट करेंगे या फिर आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे बुल लीजे, जाली वाला फंदा उल्टा बुल लीजे अब हम बनाएंगे अलेवन थ्रों, ग्यारहमी सलाई, राइट साइड से देखें, पला फंदा स्लिप करेंगे अब यहां से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा धागा अपने तरफ, दो फंदे उल्टे एक, दो, धागा पिछे अब हम देखें, यहां पर आठ फंदे सिरह बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, पंदे सिरह बनाएंगे अब देखें, एक, दो तो फंदो में सामने एक तरफ जाए डालेंगे दो फंदो का, एक पंदा करेंगे इस तरह से स्लाइपर धाग लेपेटिंगे जाली डालेंगे दो पंदे सिधे बनाएंगे एक दो अधिकी फ्रेंज एस्टी छोड़के हमने यहां से लेकर यहां तक का पैटर्न रिपीट करते जाना है दो पंदे उल्टे दो चार छे आठ आठ पंदे सिधे दो पंदो का एक पंदा करेंगे जाली डालेंगे दो पंदे सिधे बनाएंगे तो यहीं हमने रिपीट करना है फिर से रिपीट करेंगे धागा अपनी तरफ एक दो दो पंदे उल्टे धागा पिछे आठ पंदे सिधे 8 फंदे सीधे बनाए 2 फंदों में सामने एक तरफ वाई स्लाईड ढालेंगे 2 फंदों का 1 फंदा करेंगे तो दिखे यहां पर हमारी 2 डिजाइन कफिट हुई थाग आपने तरफ 2 फंदे उलटे एक दो धागा पीछे HDC था तो देखी friends हमारी 11th row कंप्लीट हुई 12 row को सेकेंड रोख ही तरह कंप्लीट कर लेंगे तो देखी friends यहाँ पर हमारी 12 सलाईयां कंप्लीट हो चुकी है और इसी के साथ हमारा एक पैटन ओवर हो जाता है friends जब हम इनी 12 सलाईयों को repeat करते जाएंगे तो हमारा जो पैटन है वो कुछ इस तरह से बन करके आएगा तो friends उमिद करती हूँ कि आप वीडियो पसंद आई होगी तो अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करना मत भूलेगा आप लाइक करना भूल जाते हैं चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पेल आइकान को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोट्फिकेशन मिल सके हम फिर मेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई डिजाइन के साथ तब तक के लिए बब बाए